और अब चलिए बढ़ते हैं आगे और दुर्गा सप्तशती पढ़ने से पहले किस भगवान की उपासना जरूरी होती है, दुर्गा सप्तशती पढ़ने का सबसे सही तरीका क्या है, ये भी जान लेते हैं पंडित जी।
देखिए, किसी भी शुभ कार्य से पहले कलौ चंडी विनायकौ, भगवान गणेश की पूजा का विधान है। ऐसे में दुर्गा सप्तशती के पाठ से पहले भी आपको भगवान गणेश की उपासना करनी चाहिए। प्रातः स्मरामि गणनाथ बनाथ बंधुम सिंदूर पूर परिपूरित गंड युग्मम उद्दंड विघ्न परिखंडन चंडदंड माखंडलादि सुरनायक वृंद वंद्यम। ओम गणानां त्वा गणपति गोंगवामहे, प्रियाणां त्वा प्रियपति गोंगवामहे, निधीनां त्वा निधिपति गोंगवामहे, वशो मम आहम जानी गर्भदमा तुम जासि गर्भधम्म गणपतये नमः। और अगर आपने कलश स्थापना की है तो कलश का पूजन, नवग्रह पूजन, प्रतिष्ठा कलश का पूजन, दीपक का पूजन, और भैरव की स्थापना आपने किया है तो भैरव का पूजन, नवग्रह की स्थापना किया है तो नवग्रह का पूजन, उसके बाद दुर्गा सप्तशती के पुस्तक का पूजन करने के बाद ही आप दुर्गा सप्तशती का पाठ शुरू करें। दुर्गा सप्तशती को पुस्तक को आम के चौकी पर लाल कपड़ा बिछा करके उसको दिव्य ढंग से रख करके गंधाक्षत पुष्प धूप दीप नैवेद्य से विधिवत पूजन करें। इसके बाद अपने माथे पर तिलक लगाकर पूर्व दिशा की ओर मुंह करके तत्व शुद्धि के लिए चार बार आचमन करें। दुर्गा सप्तशती के पाठ में कवच अर्गला कीलक स्तोत्र के पाठ से पहले सापोद्धार कर लें। ओम ह्रीं ह्रीं रेत स्वरूपेण मधुकैटभ मर्दिन्ये ब्रह्म वशिष्ठ विश्वामित्र सापादि विमुक्ता भव, ये वाला पूरा चैप्टर पढ़ लें। दुर्गा सप्तशती का हर मंत्र ब्रह्मा वशिष्ठ और विश्वामित्र के द्वारा श्रापित है, इसलिए ऐसे में सापोद्धार के बिना इसका सही प्रतिफल प्राप्त नहीं होता है। तो दुर्गा सप्तशती का एक दिन में पूरा पाठ न कर सकें तो पहले दिन सिर्फ मध्यम चरित्र का पाठ करें, दूसरे दिन बाकी बचे दो चरित्रों का पाठ करें। दुर्गा सप्तशती में दिव्य अथर्वशीर्ष स्तोत्र का नित्य पाठ करने से वाक सिद्धि होती है। दस बार अगर कोई आदमी दिव्य अथर्वशीर्ष का रोज पाठ करना शुरू कर दे तो मैं गारंटी के साथ कह सकता हूं बारह वर्षों के बाद, एक दो दिन में नहीं, बारह वर्षों के बाद उसकी वाणी सिद्ध हो जाएगी। वो जो बोलेगा वो सत्य हो जाएगा। वो जो कुछ भी बोलेगा, श्राप, आशीर्वाद, वरदान, किसी के विषय में वो जो बोलेगा वही सत्य हो जाएगा। साफ साफ लिखा हुआ है, कि जो लोग दुर्गा सप्तशती के दस बार अथर्वशीर्ष का पाठ करते हैं उनको वाक सिद्धि मिल जाती है। भौमा अश्विन्याम महादेवी सन्निधौ जपत्वा महामृत्युम तरत सह महामृत्युम तरत यह वेद इत्युपनिषद। और उसी में ये भी लिखा हुआ है अंत में कि मंगलवार का दिन हो, अश्विनी नक्षत्र हो और उस समय दुर्गा सप्तशती का किसी सिद्धपीठ में पाठ कराया जाए तो चाहे किडनी हो, चाहे कैंसर हो, चाहे एंजाइटी हो, चाहे डिप्रेशन हो और चाहे कोई कोमा में गया हुआ व्यक्ति हो, उसके लिए भी अगर चार सौ बत्तीस पाठ करा करके और शक्ति के विग्रह के सामने खड़े होकर के दस पाठ करा दिया जाए तो निश्चित रूप से उसके आयुष्य की प्राप्ति होती है और वह व्यक्ति पुनर्जीवित हो सकता है, इसमें कोई संदेह नहीं है। लेकिन इसका पाठ पूरे विधि विधान के साथ किया जाना चाहिए और उसके बाद नवार्ण मंत्र से कम से कम एक हजार अस्सी आहुति हवन भी करनी चाहिए। जय मां विंध्यवासिनी।